Income-tax के विद्यार्थियों, पिछले टर्न पर आप लोगों ने करदेय लाभों की गणना को समझना शुरू कर दिया था। ऐसे लाभों की गणना जिसके ऊपर टैक्स दिया जाएगा, टैक्सेबल प्रॉफिट्स, और इनकी गणना करने के लिए सामान्य रूप से अपन लाभों में से खर्चे घटाते हैं। जो आपके लाभ हो रहे हैं उनमें खर्चे घटाते हैं। खर्चे घटाने के बाद में टैक्सेबल प्रॉफिट से आ जाते हैं। जो खर्चे घटाते हैं उनको अपन ने चार भागों में बांटा था। एक्सपेंसेस एक्सप्रेसली अलाउड, जिनके बारे में स्पष्ट रूप से लिख दिया गया है कि ये घटाने हैं वो, और expenses allowable on the basis of general commercial principles, व्यापार के या वाणिज्य के सामान्य सिद्धांतों के आधार पर स्वीकृत वे या घटाए जाने वाले वे दूसरी कैटेगरी के, और तीसरे देखे थे एक्सपेंसेस एक्सप्रेसली डिसअलाउड, कुछ खर्चे ऐसे हैं जो स्पष्ट रूप से नहीं घटाए जाएँगे। और एक चौथी कैटेगरी बनाई अपने कुछ दशाओं में अस्वीकृत वे, expenses disallowed under certain circumstances. उसमें जो पहली कैटेगरी है स्पष्टतया स्वीकृत वे, वो अपन ने करना शुरू कर दिया था। उसमें भवन से संबंधित खर्चे, आपने किराया, चालू मरम्मत, डेप्रिसिएशन, ये खर्चे घटाए जाने हैं जी, जो आते हैं स्पष्टतया स्वीकृत, एक्सप्रेसली अलाउड। और उसमें एक खर्चे के ऊपर अपनी चर्चा चल रही थी, वैज्ञानिक अनुसंधान पर वे। प्रत्येक व्यापारी अपने व्यापार के संबंध में व्यापार को और आगे बढ़ाने के लिए उसमें अनुसंधान करते रहते हैं, तो अनुसंधान पर खर्चे होते हैं और सामान्य रूप से उनकी भी छूट दी जाती है। जो अनुसंधान पर खर्चे होते हैं उनको इन्होंने, अ, लिया है वैज्ञानिक अनुसंधान पर वे के शीर्षक के अंतर्गत। और उसमें एक कैटेगरी थी, यदि वैज्ञानिक अनुसंधान करता व्यापारी या करदाता स्वयं करता है, अगर स्वयं करता है खुद तो आयगत और पूंजीगत खर्चे ये ये दोनों घटाए जाने योग्य हैं। लेकिन पूंजीगत खर्चों में आप लोगों को ये बता दिया था कि भूमि को क्रय करने के संबंध में अगर कोई खर्चा हुआ है तो उसको नहीं घटाया जाएगा। तो ये वैज्ञानिक अनुसंधान के खर्चे अपन ने घटाए। खर्चे दो तरह के हो सकते हैं, आयगत हो सकते हैं, पूंजीगत हो सकते हैं। और परिस्थिति ये है कि करदाता स्वयं वो खर्चा करे। दूसरा ये है कि यदि बाहरी संस्था को दान दिया जाए, यदि करदाता वैज्ञानिक अनुसंधान स्वयं नहीं करता है, बाकी बल्कि बाहर की किसी संस्था को देता है और बाहर की संस्था ऐसी होनी चाहिए जिसका उद्देश्य वैज्ञानिक अनुसंधान का कार्य करना हो और वो संस्था विश्वविद्यालय, कॉलेज या अन्य संस्था अनुसंधान के कार्य में उसको प्रयोग करे। ऐसी स्थिति में यदि बाहरी संस्था को दान दिया तो जो दान दिया है उसका डेढ़ गुना, एक सही एक बटा दो, one by one and half के बराबर, या इसको कह सकते हैं डेढ़ सौ परसेंट छूट दी जाती है यदि बाहरी संस्था को दिया तो, और वो बाहरी संस्था कोई कॉलेज या विश्वविद्यालय होना चाहिए, ये बात। और दूसरा इसमें पॉइंट ये है कि बाहरी संस्था को तो दिया अपन ने, लेकिन वो वैज्ञानिक अनुसंधान नहीं करके सामाजिक के उद्देश्य के लिए अनुसंधान करता है, सोशल साइंस में रिसर्च करती है वो संस्था, तो ऐसी परिस्थिति में जो दान दिया गया है उसके बराबर की राशि, यानी जितना दिया है उतनी की उतनी कटौती दी जाए दी जाएगी, हंड्रेड परसेंट कटौती दी जाएगी। और एक स्थिति इसमें बनती है, यदि दान किसी कंपनी को दिया, अभी तक तो अपन दान कंपनी को नहीं दे रहे थे, अनुसंधान करने वाली संस्थाओं को दे रहे थे, अब अगर कंपनी को दिया जाता है और वो अनुसंधान के संबंध में दिया जाता है तो जितनी राशि दी गई है उसके बराबर कटौती दी जाएगी। और फिर उसमें एक कैटेगरी आती है राष्ट्रीय प्रयोगशाला को अनुसंधान के लिए भुगतान करना, राष्ट्रीय प्रयोगशाला जिसको कहते हैं नेशनल लेबोरेटरी, राष्ट्रीय प्रयोगशाला। तो राष्ट्रीय प्रयोगशाला को अगर दान दिया गया है तो उसकी भी डेढ़ सौ परसेंट कटौती है, यानी <coughs> एक सही एक बटा दो परसेंट के बराबर। तो ये हुई वैज्ञानिक अनुसंधान के संबंध में अगर करदाता खर्चा करता है तो उसको कितनी छूट दी जाएगी, ये आपको बताया।
वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए ये आपका पॉइंट यहीं ख़त्म होता है। उसके बाद में फिर एक खर्चा हो सकता है, जो अगला खर्चा है एकस्व अधिकारों, जिसको इंग्लिश में आप लोगों ने पढ़ा पेटेंट राइट्स। पेटेंट को हिंदी में कहते हैं एकस्व, पेटेंट राइट एवं कॉपीराइट को प्राप्त करने के लिए कोई व्यय अगर करदाता अपने व्यापार के संबंध में पेटेंट राइट और कॉपीराइट के संबंध में कोई खर्चे करता है तो अब इसको एक संपत्ति मान ली गई है। जो खर्चा किया गया है वो अदृश्य संपत्ति है और अदृश्य संपत्ति को मानते हुए डेप्रिसिएशन की छूट मिलती है, न कि इस खर्चे की। तो ये ध्यान रखेंगे कि पेटेंट्स और कॉपीराइट के ऊपर अगर कोई खर्चा किया है तो वो अब एक संपत्ति हो गई है और जिसके ऊपर अदृश्य संपत्तियों के अंतर्गत 25 परसेंट की दर से डेप्रिसिएशन लगाया जाएगा। दूसरा खर्चा एक बिजनेसमैन कर सकता है दूर संचार सेवाओं के लिए स्पेक्ट्रम के उपयोग का अधिकार प्राप्त करने के वे। दूर संचार सेवाओं के लिए टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र में expenditure for obtaining right to use spectrum for telecommunication services, जैसे फोर जी और फाइव जी चल रहे हैं, ये इनके स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए, स्पेक्ट्रम के उपयोग का अधिकार प्राप्त करने के लिए कोई खर्चा वो करता है तो ये ये पूंजीगत व्यय है और इसको स्पेक्ट्रम के उपयोग के वर्षों की अवधि में, जैसे वो स्पेक्ट्रम कितनी अवधि के लिए, दस साल के लिए या पंद्रह साल के लिए काम में आएगा, उसको जो खर्च की गई राशि है उससे नंबर ऑफ़ ईयर से डिवाइड कर देंगे तो प्रत्येक वर्ष उसके संबंध में समान कटौती किस्तों के रूप में मिलेगी। ये है स्पेक्ट्रम के उपयोग का अधिकार प्राप्त करने के। और फिर अगला खर्चा है दूर संचार सेवाओं के संचालन का लाइसेंस प्राप्त करने के वे expenditure for obtaining licence to operate telecommunication services. दूर संचार सेवाओं के संचालन का लाइसेंस प्राप्त करें तो जो खर्चा होता है उसको भी ये लाइसेंस कितने सालों के लिए है उन सालों का, उन वर्षों का भाग दे दिया जाएगा तो प्रति वर्ष फिर उनकी छूट दी जाएगी। ये इस दूर संचार सेवाओं के लाइसेंस के संबंध में खर्चे की कटौती कैसे करेंगे इसके ऊपर अपनी बात हुई है। फिर आगे अपने पास में आ रहे हैं ग्रामीण विकास कार्यक्रम। ग्रामीण विकास कार्यक्रम संचालित करने वाले संघ अथवा संस्थाओं को दिए गए भुगतान। अगर किसी कोई संघ या संस्था जो ग्रामीण विकास कार्यक्रम संचालित कर रही है, उनको व्यापारी ने, बिजनेसमैन ने अपने कोई राशि का भुगतान किया है तो कटौती दी जाती है। लेकिन इस धारा की कटौती के लिए ये कहा गया है कि एक मार्च तिरासी से पूर्व किए गए व्ययों के संबंध में कटौती दी जाएगी। एक मार्च उन्नीस सौ तिरासी से पूर्व किए गए व्यय के संबंध में कटौती दी जाएगी और ये कार्यक्रम एक मार्च तिरासी से पूर्व अनुमोदित होना आवश्यक है। वैसे ये खर्चे का पॉइंट अपने बहुत ज़्यादा काम में आने वाला नहीं है, तो इसको सिंपली बस एक जानकारी प्राप्त करी है, उसको ध्यान रखें आप। और उसके बाद में अगला जो खर्चा आ रहा है वो है कुछ प्रारंभिक व्ययों के संबंध में कटौती। प्रारंभिक व्यय आप लोग जानते हैं, जिसको अपन कहते हैं प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेज। प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेज एक भारतीय कंपनी द्वारा अथवा भारत में निवासी अन्य करदाताओं द्वारा अगर ये किए गए हैं तो इनके संबंध में कटौती दी जाती है। कटौती कितनी दी जाएगी इसके लिए आवश्यक शर्तों में है कि पहले तो आप ये देखें कटौती योग्य राशि, और कटौती योग्य राशि दो परिस्थितियों में, एक तो नया व्यापार प्रारंभ करने पर और या व्यापार प्रारंभ होने के बाद उसके विकास के ऊपर कोई खर्चा करें प्रारंभिक व्यय, तो ये इसके अंतर्गत आती है। कटौती की राशि होगी कि व्यापार प्रारंभ करने से पूर्व किए गए व्ययों की वास्तविक राशि। व्यापार को प्रारंभ करने से पहले बहुत सारे खर्चे करने पड़ते हैं, उन उन खर्चों की एक तो वास्तविक राशि अथवा व्यापार प्रारंभ होने वाले वर्ष के अंतिम दिन योजना की लागत, प्रोजेक्ट कॉस्ट, यानी व्यापार जब प्रारंभ हुआ उस वर्ष के अंतिम दिन योजना की लागत क्या है। अर्थात योजना की लागत का मतलब है स्थायी संपत्तियों की वास्तविक लागत का पाँच प्रतिशत। तो जब व्यापार प्रारंभ हुआ उस वर्ष के अंतिम दिन स्थायी संपत्तियों की जो कुल लागत है उसका पाँच परसेंट और एक हुआ प्रारंभिक व्ययों के ऊपर वास्तव में किया गया खर्चा। ये दो चीज़ आ गई। दोनों में से जो भी कम हो, दोनों में जो भी कम हो वो कटौती योग्य राशि में शामिल करते हैं अपन। दोनों में से जो भी कम हो। दो पॉइंट कौन से हुए? व्ययों की वास्तविक राशि, एक्चुअल एक्सपेंसेस, प्रारंभिक व्ययों के रूप में वास्तव में खर्चे क्या हुए, ये पहला पॉइंट। और दूसरा है व्यापार प्रारंभ जिस वर्ष में, जिस गत वर्ष में हुआ उसके अंतिम दिन स्थायी संपत्तियों की लागत, स्थायी संपत्तियों की वास्तविक लागत, उसका पाँच परसेंट। तो ये दो राशियाँ आ गई, दोनों में से जो भी कम हो वो कटौती योग्य राशि होगी। पहले तो कटौती योग्य राशि की गणना कर रहे हैं अपन, और कटौती योग्य राशि की कैलकुलेशन करने के बाद में कटौती कितनी दें इसके बारे में लिखा गया है कि प्रति वर्ष कटौती दी जाएगी कटौती योग्य राशि का ट्वेंटी परसेंट। तो यानी आप कटौती योग्य राशि या क्वालिफाइंग अमाउंट ज्ञात करेंगे, और ज्ञात करने के लिए दो पॉइंट थे और दोनों में से जो कम राशि है वो क्वालिफाइंग अमाउंट या कटौती योग्य राशि आ गई। अब उस कटौती योग्य राशि का हर वर्ष 20 परसेंट की कटौती दी जाएगी, यानी पाँच सालों में कटौती दी जाएगी। प्रति वर्ष जो राशि है उसका एक बटा पाँच। और राशि कैसे आई? प्रारंभिक व्ययों की वास्तव में खर्च की गई राशि अथवा व्यापार प्रारंभ होने वाले वर्ष के दौरान स्थायी संपत्तियों की वास्तविक लागत, दोनों में से जो भी कम हो, वास्तविक व्ययों की राशि और स्थायी संपत्तियों की वास्तविक लागत का फाइव परसेंट, दोनों में से जो भी कम हो पहले ये करना, और फिर उसके बाद में उस कटौती योग्य राशि जो निकाली है उसका हर साल एक बटा पाँच छूट दी जाएगी। ये खर्चा है प्रारंभिक व्ययों के संबंध में, छूट कैसे दें इसके संबंध में। एक फिर आता है अगला खर्चा, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना। व्यापार में कर्मचारी हैं और आजकल अपने या सरकार की पॉलिसीज़ को देखते हुए स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति, जिसको कहते हैं V R S, voluntary retirement from service, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति, खुद की इच्छा से अगर कर्मचारी सेवानिवृत्ति लेता है तो उसको एक इकट्ठी राशि दी जाती है, वो भुगतान की गई राशि का एक बटा पाँच भाग हर साल, यानी पाँच सालों में कटौती योग्य होगा। वीआरएस लेने पर, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेने पर अगर कर्मचारी को एक साथ राशि का भुगतान किया जाता है तो वो आगामी पाँच सालों में कटौती योग्य होगी। स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति पर कुछ अलग से फायदे हैं, तभी कर्मचारी वो वीआरएस या स्वैच्छिक अवकाश लेता है और लेने पर कितना भुगतान किया, टोटल भुगतान, और उसकी आगामी पाँच सालों में कटौती दी जाएगी हर साल एक बटा पाँच भाग उसका। ये व्यापार का खर्चा हुआ वीआरएस के संबंध में, वॉलंटरी रिटायरमेंट फ्रॉम सर्विस। और फिर उसके बाद में कुछ और खर्चे दे रखे हैं जो अन्य कटौतियों के रूप में हैं, उनकी भी छूट दी जाती है। जैसे स्टॉक और स्टोर्स का बीमा करवाते हैं तो बीमा तो एक खर्चा है जिसकी कटौती दी जाएगी। फिर कर्मचारियों के स्वास्थ्य का अगर बीमा करवाया गया तो उसकी कटौती, कर्मचारियों को बोनस और कमीशन दिया जाता है तो भी व्यापारी को लाभ हानि खाते में ये खर्चा मानते हुए लाभों में से कम किया जाएगा। उधार ली गई पूंजी पर ब्याज, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, आप जानते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अपन डेबिट साइड में दिखाते हैं या लाभों में से चार्ज करते हैं, ये व्यापार का एक खर्चा है। और फिर एक होता है जो टर्म आप लोगों को छोटे प्रश्नों के हिसाब से भी समझ लेनी चाहिए, शून्य कूपन बॉन्ड। शून्य कूपन बॉन्ड के निर्गमन पर बट्टा की अनुपातिक आधार पर कटौती, deduction of discount on pro rata basis, pro rata money अनुपातिक, अनुपातिक रूप से basis on issue of zero coupon bond. Zero coupon bond या शून्य कूपन बॉन्ड के निर्गमन पर अगर बट्टा दिया गया है तो वो बॉन्ड की अवधि में कटौती योग्य होगा। पूरे बॉन्ड की अवधि में जितना भी बट्टा दिया है उसको डिवाइडेड बाई बॉन्ड की अवधि या टर्म ऑफ the bond. बात यह है कि शून्य कूपन बॉन्ड किसको कहें। शून्य कूपन बॉन्ड वो है जिसके संबंध में जो जब परिपक्व होगा अथवा जिसको शोधित किया जाएगा उससे पहले निर्गमित करने वाली संस्था से कोई भी भुगतान अथवा लाभ प्राप्त नहीं होता है।
और केंद्र सरकार ने राजकीय गजट में, गवर्नमेंट के गजट में अधिसूचना जारी कर दी हो, ऐसे बॉन्ड की अवधि 10 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, परंतु 20 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। ये है शून्य कूपन बॉन्ड। शून्य कूपन बॉन्ड का मतलब अब समझ गए कि उसका जब भुगतान होगा और भुगतान के लिए मेच्योर होगा, उससे पहले कुछ भी राशि न तो ड्यू होगी और न बॉन्ड का होल्डर प्राप्त कर सकता है। ये होता है शून्य कूपन बॉन्ड। और इसके ऊपर अगर निर्गमन पर बट्टा दिया गया है तो वो बट्टा इसके बॉन्ड की अवधि, पूरी अवधि के दौरान कटौती योग्य होगा। हर साल उसमें कटौती मिलेगी आनुपातिक रूप से प्रो रेटा बेसिस पर। और इसी तरह से अगला खर्चा आता है प्रमाणित प्रोविडेंट फंड एवं अनुमोदित सुपरएनुएशन फंड में अंशदान। नियोक्ता या व्यापारी अगर अपने कर्मचारियों के प्रमाणित प्रोविडेंट फंड में योगदान करता है तो आपने वेतन शीर्षक की आय में पढ़ा कि प्रमाणित प्रोविडेंट फंड में वो कितना दे सकता है, उसके आधार पर उसको कटौती दी जाएगी। इसी तरह से अगला जो खर्चा है वो है डूबत ऋण के संबंध में। अगर बैड डेट्स हो जाता है, राशि डूब जाती है, तो वो भी छूट योग्य है। इस तरह से ये कुछ आपने ऐसे खर्चों के बारे में देखा है जो अपन छूट देते हैं। तो उसके बाद में फिर आगे अपन यहाँ तक कंप्लीट करने के बाद में अब की बार सेकंड नंबर पर अब लेंगे। अपन ने खर्चों को चार भागों में बांटा था। वाणिज्य के फिर सामान्य सिद्धांतों के आधार पर स्वीकृत वे कौन से हैं? वाणिज्य के सामान्य सिद्धांतों के आधार पर स्वीकृत वे ये लेंगे अपन कल। आज अपन ने ये कर लिया है कि एक्सपेंसेस एक्सप्रेसली अलाउड। तब तक आप लोग इसकी व्यापार और पेशे की थ्योरी अच्छे से पढ़ लें। Thank you.